Hello students, आप मैं से काफी सरे students का मेरे पास comment आते थे कि सर उडिसा की counseling कब से start होगी? उडिसा स्टेट की 85% स्टेट को time counseling कब से start होने जारिये? तो इसकी regarding notification आचुका है, counseling आज से start हो रही है Odisha Joint Entrance Examination OJEE की website पर जैसे आप विजिट करेंगे तो आप रेजिस्टेशन कर पाएंगे मैं आपको date बता देता हूँ कि आपका जो रेजिस्टेशन है जो online application और document verification के लिए documents का uploading कहें लिए आपका जो time है वो 10th of the November से लेके आपका 18th of the November तक ये चलेगा 12 noon से counseling स्टार्ट होनी थी, registration स्टार्ट होनी थी तो आपकी registration ये आप स्टार्ट किये जा चुकी होगे अगर आपसे बात करें, publication of the estate maritalist आपकी 21st of the November को आएगी choice filling और choice locking आप 23rd और 24th of the November को कर सकेंगे first round का allotment letter, allotment letter को download के लिए आपको यो time दिया गया है आपको 26th of the November को आप पर आपका publish कर दिया जाएगा, आप उसको download कर सकते हैं seat को आपको accept करना है या पर नहीं करना है आपको जो admission fees पे करनी पड़ेगी अगर आपने seat accept किया and downloading of the provisional admission letter ये सब आपका 27th से लेकर 30th of the November तक चलेगा देखे, अब यहाँ पर एक चीज़ आपको बता देए कि यहाँ पर आपके दिखे uploading of document for online verification ये आपके हो जाएंगी आपको online fees पे यहाँ पर करनी पड़ेगी अगर हम बात करें कि अगर आप अपना resignation देना चाहिए जैसे कि आपको कोई भी seat allot हुई है और आप उससे resign करना चाहिते हैं तो आप उसको resign कर सकते हैं उसके लिए भी आपको एक preferred time दिया गया है अगर हम बात करें कि receipt of all India quota seat भो भी आपको यहाँ पर डालनी है अब यह सब कुछ आपको पूरा दिया गया और आपका जो second round होगा वो पूरा second round का जो registration है बैकेंस यह कब से होगी तो यह आपकी जैसे all India quota का पूरा होगी आपको रॉन काउंसलिंग भी all India की पूरी हो जाती है उसके बात जो all India quota seats जो seats भापिस आती है तो उस seats को सब कुछ लेक के आपकी जो बापिस second round के जो counseling स्टाट होगी वो आपकी 4th of the December से लेके 5th of the December तक आपके registration स्टाट होगे उसके बात फिर आपकी choice filling, choice locking यहाप पे आएगी जो कि आपकी पूरी अगर ओड़ी सा स्टेर की counseling की बात करें तो आपकी 15th of the December तक यह counseling यहापे चलने वाली है MBBS और VDS के ही यहापे registration स्टाट हुए है, मैंने इसको अपने group में publish कर दिया है, आप इसको easily वहाँ जाके देख सकते हैं, thank you